नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। मैं ये वीडियो सिर्फ आयकर विभाग के सारे ग्रुप सी एम्प्लॉय को लेकर के बना रहे हैं। मेरे साथ जब एक अधिकारी ने अपार में चार नंबर दिया ईच एंड एवरी ट्रेड के लिए, तो मैं इस पे चर्चा किया, काफ़ी लोगों से चर्चा किया, तो मैंने ये पाया कि सिर्फ ऐसा मेरे साथ नहीं हुआ है, कई कर्मचारियों के साथ हुआ है। ऑन एडमिनिस्ट्रेटिव ग्राउंड पे ट्रांसफ़र की बात जब देखे तो वो भी देखे कि कई कर्मचारियों के साथ ऐसा हुआ कि ऑन एडमिनिस्ट्रेटिव ग्राउंड लिख करके ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। अब इसमें सबसे सोचने वाली बात यह है कि क्या ये दोनों प्रक्रिया में जो प्रोसीजर कहता है, जो गवर्नमेंट डीओपीटी का गाइडलाइन कहता है, क्या उसका फॉलोअप हो रहा है, क्या उसके प्रोसीजर को फॉलो किया जा रहा है? अब अपार में एक सर्कुलर की बात कर रहे हैं, ये लोकसभा सेक्रेटेरिएट का है सर्कुलर 2018 का। इसमें वार्षिक कार्य निष्पादन मूल्यांकन रिपोर्ट के बारे में, ये बाइलिंगुअल, बाइलिंगुअल है। इसमें स्पष्ट रूप से कहा गया है कि अपार में प्रविष्ट करने की नई व्यवस्था भावी प्रभाव से एक सात दो हज़ार अठारह से तीस छः दो हज़ार उन्नीस की रिपोर्ट अवधि से लागू होगी, जो एक सात अठारह के बाद शुरू की जाएगी। मतलब एक सात अठारह से ये गाइडलाइन एप्लीकेबल है। स्पष्ट रूप से कई जगह हम इसमें देख रहे हैं कि अपार में सभी मदों को सावधानी और ध्यानपूर्वक पर्याप्त समय देकर भरा जाना चाहिए। रिपोर्ट को लापरवाही से अथवा सतही तौर पर भरने की कोई भी कोशिश आसानी से उच्च अधिकारियों के पकड़ में आ जाएगी। इस तरह की बात इसमें गाइडलाइन है। इसमें और भी है कि लिखित में, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से सुनिएगा। लिखित में दी गई प्रत्येक चेतावनी, भर्त्सना का अपार में स्वतः उल्लेख किए जाने की आवश्यकता नहीं है। यदि किसी को एक्सप्लेनेशन मिला है किसी काम को लेकर के, तो कहता है सभी का इसमें आप मेंशन नहीं करिए, केवल उन्हीं मामलों में जहां जिसकी रिपोर्ट लिखी जानी है, चेतावनी दिए जाने के बावजूद भी कोई सुधार नहीं आया हो, अपार में इस प्रकार की चेतावनी का उपयुक्त उल्लेख किया जाए। लेकिन हो क्या रहा है? ना कोई चेतावनी, ना कोई वार्निंग, ना आपकी कमी कहाँ पर है, कौन सा काम आप नहीं कर रहे हो, किसी भी तरह का ऑब्जेक्शन नहीं उठाया जाता है अधिकारियों के द्वारा, और उसके बाद साल के अंत में जो मन में आता है वो मार्किंग कर देते हैं। कई साथी, कई इंस्पेक्टर्स भी बोले कि ऐसा हो रहा है। यदि एम्प्लॉय गलती कर रहा है तो आप उसको वार्निंग दीजिए, ढेर सारा प्रावधान है, आप उसमें ना दे करके अपना सिर्फ ईगो सेटिस्फाई कर रहे हैं। इसमें और भी है, तो खैर बहुत सारे कानून की बात है, ये फॉलो अधिकारी ज़्यादा बाउंड हैं फॉलो करने के लिए, सिर्फ कर्मचारी के ऊपर सब चीज़ थोपा नहीं जा सकता है। लेकिन समय ये है कि इसके ऊपर आवाज़ उठाना पड़ेगा। यदि आप आवाज़ नहीं उठाएंगे तो ऐसे ही शोषण होते रहेगा। आपको जो मर्जी है, कभी चार नंबर मिलेगा, कभी तीन नंबर मिलेगा, जो मर्जी आएगा नहीं मिलेगा। तो सिर्फ जूनियर का जिम्मेवारी नहीं है। और एक सबसे बड़ी बात, आईटीईएफ जो हमारे हैं, आईटीईएफ, उनके जो चुने हुए अधिकारी हैं, वे जो हैं एडमिनिस्ट्रेशन से मिले हुए होते हैं और सिर्फ अपनी पोस्टिंग और ट्रांसफ़र के लिए कि अच्छे अच्छे जगह पे हमें मिल जाए, बाकी को किसी भी प्रकार की जो परेशानी है, ट्रांसफ़र पोस्टिंग छोड़ दीजिए, transfer posting is a part of service, actual परेशानी है ह्यूमिलिएशन, हरासमेंट, जो सबॉर्डिनेट को हरासमेंट होता है, जिस प्रकार से अपने सबॉर्डिनेट को कुछ भी जो है सीनियर लोग बोल देते हैं, इस पर बात करने की आवश्यकता है। यदि सभी एम्प्लॉय ऐसे ही बारी बारी से हरास होते रहेंगे तो ठीक है, आज मेरा नंबर है, कल किसी और का नंबर होगा, आप बारी बारी से हरास होते रहिए। लेकिन मुद्दा क्या है कि जो ऑर्गेनाइजेशनल इंस्टीट्यूशनल गोल्स हैं, क्या वे मनमुटाव करके अचीव करेंगे या सभी मिलकर के आपसी सहमति समझौता से आ, ये अचीवमेंट करेंगे ऑर्गेनाइजेशनल गोल? तो इस पर बात करनी चाहिए। और नेचुरल जस्टिस मुझे नहीं लगता है, पता नहीं कितने अधिकारी नेचुरल जस्टिस देते होंगे जब असेसमेंट करते होंगे तो। जब एक अपने ही एम्प्लॉय को, खास करके मेरे केस में नेचुरल जस्टिस नहीं मिला, अधिकारी नहीं दे पाए नेचुरल जस्टिस, तो ये असेसमेंट करते होंगे तो क्या नेचुरल जस्टिस जनता को मिल जाता होगा? ये इनकी जो फैसले हैं, जो डिसीजन हैं, तो मुझे तो लगता है कि जब एक कर्मचारी को पिछले तीन साल से परेशान कर रहे हैं, जब मुझे नेचुरल जस्टिस नहीं मिला तो पता नहीं ये ये अधिकारी लोग किनको नेचुरल जस्टिस देते होंगे। खैर, तो सारे ग्रुप सी एम्प्लॉय आप यदि सही बात, जेन्युइन बात रखना है, ये नहीं कि हाँ जो जेन्युइन नहीं हो हम उसकी, उसका समर्थन नहीं करते हैं, लेकिन मैंने दिल से 16 साल मैंने काम किया है, मैंने काम में कहीं भी कोताही नहीं बरता है, एक भी काम को ऐसा नहीं कि जिसको मैंने नज़रअंदाज किया है। टू द बेस्ट एफर्ट जो है मैंने सारा काम जीवन भर किया है। 16 साल मैंने जब जीवन का दिया इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को, लेकिन जो मिला है मुझे ऑन एडमिनिस्ट्रेटिव ग्राउंड के रूप में ह्यूमिलिएशन मिला है और जितेंद्र शर्मा के द्वारा Harassment मिला है। तो इस तरह से यदि सब चुप रहेंगे तो ऐसे ऐसे अधिकारी का मनोबल बढ़ेगा और वो सोचेंगे कि चलो मेरा क्या कर लेगा, हमें तो दो नंबर देना है, चार नंबर देना है, जो मन में आएगा जो करना है, तो ऐसे काम नहीं चलेगा। आप लोग सभी साथी से मेरा निवेदन है कि जो सच्चाई है ना, उस सच्चाई पे गौर करिए। यदि सच्चाई पे गौर नहीं करिएगा तो आज मेरी बारी है, कल किसी और की बारी होगी। जय हिंद, जय भारत।